सब्सक्राइब करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और सब कुछ अच्छा चल रहा होगा तो क्लाश 10 की एंसी आर्टी मैथमेटिक्स में बच्चों आज हम लोग आगे पढ़ेंगे एक्सरसाइज आपका एक नया होगा जिसका नाम है 5.2 यानि आपका जो आर्थिमेटिक प्रोग्रेफन चल रहा है समांतर स्रेडी उसका आपका एक नया ध्या होगा आज प्रसना वली 5.2 जो बच्चे एंसी आर्टी बुक लिए हैं वो पेज नंबर 116 खोल ले 116 और फ़र्ष्ट कोईश्टन पर आ जाएं कहरा कि निमनलिकित साड़ी में अरिक तस्थानों को जहां एपी का पर्थम पद ए यानि फ़र्ष्ट पद जो है ए है सारवांतर मिंस कमन डिफ्रेंस कर दी दिया है और आप देखो यहां पर सारडी में कई कुश्चन दिये गए हैं लेकिन हम अगर सारी सारडी यहां बना देंगे तो हल करने का जगा नहीं बचेगी इसलिए को मैंने लिया है इसका एन का वैलू हम फाइंड करेंगे आप देखिएगा उसके बाद फिर हम इसी आधार पर आगे बढ़ेंगे दूसरा लिखेंगे फिर तीफरा लिखेंगे ऐसे करते जाएंगे ठीक है किसी को कोई समस्या नहीं है चलो तो प्यारे बच्चों इसके प समंदिया है हमें निकालना है तो यह सूत्र होता है सिंपल सा ए एं बराबर कि प्लस यहन माइनस ऑने इन्टो डिए इससे याद रखना यह हर जगह कामाएगा हमक्तने करना है कि इस Vivi का मंन आठ तिया है माइनस वन इंटू डी कमान तीन दिया है खल कर लेना है तो यह साथ और प्लस देखो आठ में से एक जाएगा साथ आएगा और साथ का तीन में गुड़ा करोगे कईस आएगा तो भाईया हो सीधा सीधा सा बाबू कितना आगया यह 28 कितना आगया 28 यहां पराब 28 भर दोगे कितना आएगा 28 इस तरह से आपका यह पहला हो गया इसे फटा फटा आप लोग नोट कर लो उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ठीक है चलो अब हम इसको मिटाते हैं ओके इस क्रिंसार्ट ले लो या लिख लो अटा रहा हूं मैं इसको ठीक हो गया चलो तो अब इसका सिकेंड पार्ट आ रहा है आपके सामने इनके देखो मान बदल रहे हैं ध्यान देना यहां से सिकेंड पार्ट आ रहा है चलो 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 रेडी सिकेंड पार्ट में क्या है वच्चा जरा ध्यान से गौर फर्माना इसमें A कमान माइनस 18 है, D कमान निकालना है, N कमान 10 है, और A N कमान अपकी बार इसमें 0 दिया है, चलो जल्दी से आप लोग मुझे कोई कमेंटे करके बताएं, कि इसमें जो D कमान होगा, कितना होगा? चल्दी से बताओ, फटा फट देर नहीं, कोई बताएगा एनिवन, कोई भी, देखो मैं बताता हूँ, यहां समझो, फर्मूला तो हमें मिटाना है नहीं, क्योंकि अब इसी सुत्र से यह रामबाड है, इसी में सब कुछ रखेंगे, जो वैलू दिया है, जो नहीं दिया, व कल के आजाएगा बाहर, जरहा एक बार देखो तो ना, प्यार से, तो एन कामाण 0 दिया है, रख दो, एक वन मान एन दिया है, पलस एन कामाण भीया दिया है, अठारा, क्यों इन कमाण 10 दिया था, अर्य यह कितना दिया था, 10, अभी मैं सोचा, यह भी आठारा, वो भी इन्टू डी कमान तो हमें पता ही नहीं है चलो यह 0 यह माइनस 18 और यहां पर ध्यान देना दस में से एक जायेगा नो आएगा और डी में गुड़ा हो जायेगा बाबूती यह 9D हो जायेगा ठीक है किसी को कोई दिक्कत नहीं न यह 18 इधर से जब इधर आएगा यहां माइन यह क्यों हो गया क्योंकि 9 से इधर जब भाग में आएगा यह 18 अब भाई इतना तुम समझे रहे हो मैं बता देता हूं एक मिनट रुख चा इधर देखो इधर चलो इसके बाद यहां उपर देख लो तो देखो यह 18 यह जीरो ऐसे रहेगा यह इधर साइड माइनस में इधर साइड आयगा बढ़ाबर का नाइन डी इतना किसी को कोई अपर्ति नहीं अब देखो बेटा यह 18 रहेगा और यह नहों इधर गुड़ा में है इधर आएगा भाग में और यह कट जायेगा 2 बरबढ़ बढ़ दि कहने का मतलब जो D का वैलू आई वो क्या आया टू आया कितना आया दो आया हम यहाँ पर दो भर सकते ठीक है इस तरह से आपके दो पार्ट हो चुके है तीसरे पार्ट की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं ध्यान देना बहुत ही प्यार से समझना और जाना तो कहीं नहीं बिल्कुल कहीं नहीं जाना एकदम टेंसन फ्री होके पढ़ना चल तो यह दो पार्ट आपके हो चुके देखो भई आईस तरह से आपके जितने भी पार्ट्स हैं सब ही आएंगे और उन्हें आप कर लेना एक स्वर में बोलो कर लोगे की नहीं जितने भी हमारे चुलू मुलू कमेंट कर रहे है मार परेसान है कमेंट में बिटा थोड़ा धैरे बनाके रखो पढ़ लो है ठीक है और जो थोड़ा सेटिंग करने आते हैं उनसे तो निबेदन है हाई स्कूल में हो अभी कुछ काम कर लो लाइफ के लिए आगे की जिन्दगी पूरी सेटिंग करना जो तुम करना चाहता हूई मेरा मतलब समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ तुम बड़े समझदारों सब समझ गए चलो इसलिए पढ़ लो चुपचा पढ़ लो माइनस तीन देखो इसमें एक कमान नहीं दिया तीसरे में टी कमान माइनस तीन दिया है यन कमान अठारा दिया है बच्चा और बवुआ ये पांच दिया है माइनस में ये आपका थार्ड पार्ट है इसमें आपको A का बैलू find करना है यानि अगर आपको D दिया है N दिया है और A N दिया है तो आपको क्या करना है A कमान निकालना है कैसे आएगा ज़रा सोच के बताओ चलो बिटा फट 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 आजओ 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 कितना आएगा यह चुप़े से सूतर लगा लो A N बराबर A प्लस N माइनस 1 इंटो D इसे बूलना नहीं लाइफटाइम काम देगा यह समानतर स्रेडी का कहीं भी कुश्चन आएगा A N कमान माइनस 5 दिया है A कमान कुछ नहीं पता हमें तो हम वह ऐसे रख देंगे एन कमान 18 है और D कमान माइनस का 3 माइनस का 5 प्लस यहां द्यान देना थोड़ा सा 18 में से एक जाएगा यह 17 हो जाएगा 17 का 3 में गुडा करोगे बाबओ तो 51 हो जाएगा और यह माइनस में है इसलिए यह माइनस का 51 आएगा यानी पांच के बाद में बराबर ए और ये प्लस और ये माइनस का 51 कितना समझ में आया ना क्योंकि ये 17 आएगा 17 का 3 में गुड़ा करोगे तो 51 माइनस में आएगा अब नीचे जगा नहीं इसलिए मैं आगे हल करूँगा क्योंकि नीचे छुप जाएगा फिर तुम परिसान होगे तो ये माइनस का 5 समझना यहां से माइनस का 5 ऐसे रहेगा और ये जब ब्रेकट खुलेगा तो हमें पता है प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ये माइनस का 51 जब दूसरी साइड आएगा बब वह तो ये प्लस हो जाएगा यहनि प्लस का 51 बड़ाबर है अब देखो ये 5 इसमें से घटा लो घटा लो और मुझे बताओ 51 में से 5 जाएगा कितना आएगा 43 आएगा वो भी प्लस में आएगा कि 40 प्लस में आएगा क्यों आएगा क्योंकि जो 51 है वो बड़ा है और जो नंबर बड़ा होता है अंसर में वही चिन्न लगाया जाता है समझ में आया यह नहीं आप कह सकते हो कि जो एक अवैलू आया है वो 46 आया है इतना आया 46 लिख लो फटा फट और चलो आगे बढ़ते रहो बिल्कुल टैंसन मत लेना एक भी पैसे का तुम के बलको सिस करते रहना चलो क्या मैं मिटा सकता हूं स्क्रीन साट ले लो जल दी स स्क्रीन साट ले लो मैं मिटा दूँ चलो तो यह तीन हो गए आपके इसमें के तीन पार्ट आपका रिक तस्थान भरने वाला था क्लाफ 10 की अंसी आटी मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे जो बच्चे इस क्लास को अभी तक लाइक नहीं किये हैं बाबू अगर लाइक कर द लेगी तो फिर हम से सिकायत नहीं करना है आप क्लास को लाइक और सेयर करोगे हमारी पूरी जिम्मेदारी आपको घर बैठे फ्री में बढ़ाया जाएगा आप हाई स्कूल में टॉप करोगे लेकिन अगर आप इसको नहीं करोगे तो फिर आगे की कहानी अलग है इसमें आ आप से पूछ हूँ तो बता लोगे ना बता लोगे ना बाबू चलो थारे मान दिये गए हैं इस सूत्र में रखना है थोड़ा सा कल्कुलेशन इसका आसान नहीं है क्योंकि दसमलू में है आप कहोगे गुरुजी बड़े चलांक निकले अब तो थोड़ा मुस्किल वाला 6 दिया है एक कमान माइनस 18.9 दिया है यन कमान हमें नहीं पता है और डी कमान 2.5 दिया है ठीक है यह 3.6 ऐसे ही रहेगा यहां ध्यान देना इनका इसमें गुड़ा होगा आप सबको पता है यह इसके बीच में प्लस है बच्चा देख लो गलत हुआ है यहां पे बीच में प्लस का साइन रहेगा यह थोड़ा से ज्यादा ही जल्दी में ज्यादा सुन्दर लिख दिया गया है थोड़ा से रूप जाओ समझो एक कमान दिया है माइनस 18.9 उसके बाद प्लस का साइन है यन माइनस 1 इंटू डी कमान दिया है 2.5 अब यह माइनस का अथहराद अस्मवलों 9 अब देखो इनका इसमें गुड़ा करना है तो जाहें गुड़ा करो यह ना करो तो ज्यादी अच्छा रहें करना बंसे इ благ करना का इंग नहीं तुमकद पर करने नहीं तो तुम कह ओगा फिर कह रहा है उसमें अगली साइड लेयाओ भाई यह 3.6 अंकेला बचा बिचारा इसके साइड लेयाओ न तो यह प्लस हो जाएगा 18.9 पराबर यह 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 किसी को कोई अपती नहीं है देखो यह इधर माइनस में था इधर आया तो यह प्लस में हो गया अब इनको क्या करेंगे जोड देंगे तो भाया जोड तो लेवे करोगे तुम किना जोड लोगे जोड लोगे कि नहीं जोड के देखो नौच्छा पंदरा पचीस लगभग आएगा क्या यह मुझे लग रहा यह पचीस आएगा चाहे जोड के देख लो तुम कि जोड के देख लो पचीस आएगा क्यूं वाइ सीधी सी बात है अठारा यह पूरा पूरा तीन यह है अठा तीने कई सो गया और नौचा यह कितना हो गया पंदरा पाइस साधे बाइस कि जोड़के दिखा दूए के पॉइंट चलो नौचा पंदरा पांच अशी लाया एक एक और आठ तीन ग्यारा एक बारा का दो हांसी लाया एक और एक एक दो हां दस हमलो एक अंक पे लग दिया एको मैं थोड़ा सा यहां explain करना चाहूंगा साइड में आप देख लो अठारा दस हमलो नौ और यह तीन दस हमलो चाह नौचा पंदराग पांच हांसी लेक आर तीन ग्यारा और एक बाराग दो हांसी लेक और एक एक दो यानि ट्वंटी टू पॉइंट फाइब ठीक है इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना नहीं न भाईया चलो no problem don't worry ओके चलो ठीक है तो यह हो गया अब हमें क्या करना है देखो यह तो जूड़ गया यह इधर गुड़ा में है यह इधर आएगा भाग में हो जाएगा यानि यह भाग में हो जाएगा तो यह 2.5 इसके ज़ आएगा पराबर यह इन माइनस वन अब वन भी उधर पे आएगा तिधर इसी में प्लस हो जाएगा लेकिन यह दसमलो वाला हिसाब अब तुम्हें हल करना है अब कहोगी दसमलो नई मुसीबत ले आया ओपर भी दसमलो एक अंक पर है नीचे भी एक अंक पर है आप सबको पता है 25 का पाड़ा आता है न क्यों भायख 25 का पाड़ा सबको आता है न तो भह का सी बात है पचीश गाम्मा होता है यह 29 225 होता है एक एक अंक पर दसमलो है तो हम इसे बीना कुछ करेज simple में 10 हमलों हटा सकते हैं दोनों तरफ से ये बोलों हटा सकते हैं कि नी क्योंकि एक एक डिजिट पे डेसिमल है ये कट जाएगा ये नौ आएगा कितना आएगा भाई 9 आएगा बाबू तो ये 9 और उधर वाला 1 इधर आएगा तो 1 प्लस में हो जाएगा बात समझ में आई 9 प्लस वन यानि फाइनल में आपको पता हो गया कि ये न कमान कितना है 10 हमें क्या जोड के रखूं यहां जगा नहीं है कि इतना ये न कमान कितना है दस देखिये थोड़ा सा कल्कुलेशन इसका लंबा था बाकी आसान है स्क्रीन सार्ट ले लो जल्दी से आगे बढ़ते हैं सभी प्यारे बच्चों से निबेदन है अपने वाटसप गुरूप में जादा फिजादा सेयर कर दो बावू अभी तीन कुष्टन और करवाएंगे इस कलास में और पूरा इंड तक कलास को देखना जाना कहीं नहीं कहीं नहीं जाना छोड़के अगर पढ़ना है तो आएं तो यूटूब बहुत बढ़ा है खोजते रो बहुत सारे वीडियों मिलेंगे लेकिन कहीं एक जगा तुमें टीक ना पड़ेगा अगर बूर्ड में टॉप करना अच्छे नमबर लाना है तो ऐसा नहीं कि तुम आज यह देख रहे हो कल हुआ देख रहे हो परसों हुआ देख रहे हो किसी के साथ तो वफा करो थोड़ी सी समझ रहे हो ना चलो अगले पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं मुझे उमीद है कि अगला पार्ट आप लोग कर लेंगे और हमें लग रहा खतम भी हो गया अगला पार्ट है भी नहीं का एक ठी बचा है इसको मैं बताऊंग अभी नहीं कर लोगे ना सभी जल्दी से बोलो यस जल्दी बोल मैं इधर हमारा काम पीछी हो जाता है और तुम सोचते हो कि देख नहीं रहें वहरकत कराना चैटिंग में मैं सब देख रहा हूँ एक एक लेकिन आप बोल दूँ तुम्हारी बेज्जती कर दूँ तुम यही चाहते हो का तुम्हें चैटिंग में गब सब करते हैं मुझे सब पता रहता है विसमें का मान निकाल कि मुझे जल्दी से पताओ रेक बच्चा बताएगा तुरंत रेडी हो जाने कंठा पे पढ़ेगा जल्दी चलो हंक पी इसको अब मैं मिटा दे रहा हूँ आब इसको मैं मिट आऊँ च्रय duy करोई तरफ हमे आगे बढ़ते हैं कि बहुत ही प्यार से देखो सिकेंड कुष्टन आजाओ जल्दी से फट अफट भई दूसरा प्रस्म की तरफ आगे चलें देखो दूसरा आप लोग अगर प्रेंगे लिये हो तो आपको क्लेयर हो रहा होगा एंसी अटी किताब लिये हो लो किसके किसके पास में किताब है यह बता हूं जe है आप लोग के पास चलिए आगला कुश्चन आपके सामने आ चुका है स्क्रीन पर आप बहुत ही प्यार से इसे देखो और फिर समझो कहरा कि निमलिकित में से सही उत्तर चुनिए और उसका आउचित दीजिए तो बहुत आसान है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है एक हमें स्रे में इसमें तीसमा पतब बताना है इसका जो तीसमा पत है इसमें से कौन सा सही है वह आपको सेलेट करना है फिक है तो चलिए कोई दिक्कत नहीं Don't worry जो बिटा क्या करना है इसमें हमें फर्मूल लगाना है सिंपल सा a n पराबर a plus n minus 1 into d सारे बेलु आपको रख देने हैं बस होगे आपका a n मतलब हमें तीसमा पद निकालना है तो a n की जगा पे आप क्या करोगे a 30 और a a कमान क्या दिया हमें पहला पद 10 दिया है प्लस यन यानि तीसमा पद तो पूछा है न इन्टू डी कमान देखो इस रेड़ी से तीन आ रहा है इसे आप रख सकते हो इस तरह से आप निकालोगे तो 10 और ये इसमें से घटाओगे 31 आएगा कितना आएगा 31 का तीन में गुड़ा कर लो 39 27 तीन दुना और देखो बाबू ये घटाने पर क्या आएगा प्लस में आएगा और डी कमान यहां से ध्यान दो जो आएगा माइनस में आएगा जो कि ये उल्टा स्रेड़ी घट रही है इस तरह से आपका ये माइनस का 87 यानि जो आपका तीसमा पता आया वो कितना आया माइनस का 77 होगा अगर आप से आप्सन सेलेक्ट करने को कहा जाए तो आप्सन आप स雌कर सकते हो इसमें सी वाला आप्सन सही जो तीसमा पता है ये इस स्रेड़ी से बनाएगा माइनस 77 ह क्योंकि 10 के बास साथ फीर चार यह घटती हुई से रेड़ी जा रही फिर वन आएगा फिर माइनस दो आएगा फिर माइनस मतलब घटता जा रहा है तो जो तीसमा पद है माइनस सेबंटी सेबन होगा स्क्रीन सार्ट ले लो या लीखलो आगे बढ़ते हैं जल्दी करो बहुत जल्दी करो आगे बढ़ें फटा फट देर नहीं चलो ओके इसका जो इसमें सीकेंट पार्ट है वह होमवर्क रहेगा आप लोगों के लिए आप लोग उसे घर से कर लेना ठीक है इसको इसमें कोई परेषानी नहीं होना चाहिए जैसे मैंने बताया वैसे सीकेंड वाला कर लेना जलो बहुत जल्दी करो फटा फट बच्चे लाइक करते रहो जल्दी जल्द फटाफट्स लापर वही ना करो लाइक सेयर में विल्कुल भी कोता यी ना करो तूरंद फटाफट्स हर एक बच्छा लाइक कर जल्दी से अगले कुश्चन की तरह बहुत ध्यान से आगे बढ़िए जल्दी से फ़स्ट कुश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है ध्यान दीजिए बहुत ही गवर से देखिए क्या कह रहा है बाबु यह जरह समझने की कोसिज करो कुश्चन कह रहा है कि समांतर स्रेडियो मेर इसको अगर मैंडली सोचा जाय तो आराम से निकाल सकते हो लेकिन इसका प्रापर तरीका होना चाहिए क्योंकि जब आगे चलके स्रेडी बड़ी हो जाएगी तो फिर आप उसमें यह दिमाग नहीं लगा पाओगे जो मैं अभी बता रहा हूं अभी दिमाग कैसे लगाएं कितने का है बाबू 24 आंतर है आप यह सोचो की 24 का अधा कितना होगा 24 का बारा तो क्या इसके बारा हो सकता है जर सोचो अगर इसके 12 लिख देते हैं तो इसका सायरबांतर कितना और बनेगा वही बारा में से 2 जाएग – 10 आएगा लेकिन 26 में से जब बारा घटा होगे तो 10 नहीं आएगा यानि इस पर बारा नहीं हो सकता है इस पर बारा और प्लस यह पहला वाला पद इस पर 14 हो सकता है आप 14 लिखो तो 14 तो यह इसका चही आनसर है थीक है, क्यों? तुम्हें समझ में बहुत कमाया होगा नब जो तरीका बताऊंगा वह समझ में आएगा legalी तरीका जो सिस्टम वाला है देखो इस तुरेड़ी में अगर हम मान लें कि हमें 14 नहीं दिया है इसको मिटा देते हैं अभी इसको नहीं मान रहें कि दिया है मुझे मिल गया तो देखो हमें दिया क्या क्या है हमें पर्थम पद दिया है सिरेडी का और हमें इसका दूसरा ये तीसरा पद है ये थ्री दिया है बोलो भाई दिया है ना बाबू कितना ही तो दिया है न अब हम क्या करेंगे हमें इसमें डी पता होना चाहिए सारवांतर अ प्लस यन माइनस 1 इंटू डी यही इकलोता सुत्र है जो हर जगा काम देता है तो हमें क्या करना तीसरा पद दिया है पहला पद दिया है तो पहले और तीसरे की सहायता से हम कुछ आगे काम बढ़ाएंगे तो भीया हमें एन दिया है एन का मतलब हम माल लेते हैं कि हमें इसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं नहीं यह 26 थोड़ी है सौरी तीसरा पद है यह तीसरा पद है तो हम क्या करेंगे तीसरे पद का जो हमें मान दिया है उसको रख देंगे 26 और ए का मान कितना दिया है दो और प्लस देखो यन का मान कितना दिया है यन कौन सा पद है यह तीसरा पद है ना इसका मान तो 26 था मैंने रख दिया यह तीसरा पद है तो 3 minus 1 into d पस ये हो गया 26 बराबर ये 2 और ये plus 3 में से 1 गया तो 2 आयागा 2 d हो गया यहां से समझो 26 में से 2 गया बराबर 2 d ये 24 बराबर क्या आजायागा 2 d यानि यहां से जब हम निकालेंगे तो 24 upon 2 equal d final में हम यहां से कह सकते हैं कि d कमान कितना आया 12 क्यों भाई 12 ही तो आया ना d कमान 12 है कि 14 है 12 ही आयेगा 14 ही आयेगा कितना आयेगा 12 अब अगर d कमान आ गया हम लोगोंने सारेडी पढ़ा है तो हम बड़े प्यार से अकला निकाल सकते हैं दूसरा पद निकालना यानि तो दूसरा पद क्या होता है पहले पद में सार्बांतर जोड़कर दूसरा पद निकालते हैं स्रेडी में हम लोग यही पढ़े हैं अब तक यही पढ़े हैं तो चलो भाईया निकालो पहला पद दो है सार्बांतर बारा आया है फाइनल में ये चौधा हो गया जैनि हमें पता है दूसरा पत कितना आ गया बबुगा 14 आ गया कितना आ गया 14 लिख लो जल्दी जल्दी से आगे बढ़ते रो जैनि ये कितना आ गया 14 अभी मैंने तरीका बताया था इसका फाइस्ट पार्ट हो गया बहुत जल्दी आप इसक्रीन साट ले लो तुरन देर ना करो चले तुरन देर ना किया करो वीडियो को रोख करके लिखो खटा खट दवड भाग के चलो अब देखो इसका सिकेंड पार्ट इसमें क्या कह रहा है मैं पूरा कोईश्चन नहीं मिटा रहा हूँ सभी साथी कलास को लाइक करते जाओ कमेंट पे ध्यान कम दो कमेंट में डंडा ना करो नहीं तो फटा फट बला करेंगे एक एक को पकड़ पकड़ के इसलिए कमेंट में चुक चाप पढ़ो और फाल तू कमेंट ना करो बेटा क्योंकि पढ़ाएंगे तो कमेंट नहीं पढ़ पाएंगे उतना ज्यादा अगर तुम कमेंटी पढ़ने का सौक है तो पेड वाला कोर्स जॉइन कर लो तुमारा कोई डाउट है तूसे कमेंट करो बाद में हम उसे चक करेंगे और रिपलाई करेंगे लेकिन अब सोचो कि पढ़ा रहें तुरंते तुमारा कमेंट भी देखे जाए तो सब कुछ ना होगा चलो इसमें क्या क्या हमें दिया है दीखो दिया है इवेन देखो बेटा इसमें पहला पद भी नहीं पता हमें हमें दूसरा पद पता है और चौथा पद पता है ये थोड़ा सा कठीन बारा कुश्चन हो जाएगा लंबा हो जाएगा हमें पहला पद भी नहीं पता है इसमें सारबांतर भी नहीं पता है चलो ठीक है फिलहाल अंजान रास्तों पर हम लोग अंजान मुसाफिर है कहीं न कहीं तो चलेंगे ही कुछ न कुछ तो हासिल होगा ही चलो अब क्या करना है जरा ध्यान से देखना बहुत ही गौर से समझना हमें इसमें क्या करना है हमें इसमें पहला पद प्राप्त करना है दूसरा पद दिया तीसरा प्राप्त करना है तो बिटा जो जो दिया है उसी के अनुसार आगे बढ़ेंगे है तो हमें पता है यह फार्मूला न बराबर a plus n minus 1 into d तो पहले तो हम दूसरे पद के according चलेंगे फिर चौथे पद के according तो दूसरे पद के according चलेंगे तो a2 बराबर a, a का मान हमें पता है नहीं, प्लस यन, यन मतलब दूसरा पद हम ले रहे हैं तो दो रख देंगे यन का मान, इन्टू डी, समझते चलो, तो यह a2 बराबर हो जाएगा, a प्लस टू से बन जाएगा, वन और d में multiple होगा, वन डी, यह equation number first हो गया, ठीक है, कितना हो गया, equation number first हो गया, a2 बराबर, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, a2 कमान कितना भया, a2 कमान 13 दिया बाबू, यह equation number first लिखने के पहले, इसे ऐसे लिखो, कि अब equation number first हो गया, ठीक है, क्योंकि a2 कमान 13 दिया था, इसी आधार पर हम equation number second बनाएंगे, चौथा समीकरण के आधार पर, पहले तो मैं standard formula लिख रहा हूँ भी, समझो, अब 4 अन की जगा पर 4 रखेंगे, a plus n की जगा पर 4, समझते चलो, a4 का मान कितना 3 है, क्योंकि 4 पर 3 दिया है, तो a plus इसमें से घटेगा, तो यह d हो जाएगा 3d, यह equation number हो गया second, देखो बच्चा समीकरण 2 और समीकरण 1 जो है, इन दोनों को आपस में घटा लेंगे, तो हमें d का मान आ जाएगा, अब हम यहां लिख सकते हैं, समीकरण 2 माइनस समीकरण 1, तो समीकरण 2 से समीकरण 1 घटा लो, तो बाबु देखो दो समीकरण जो है, वो कुछ इतना आया है, जो कि तुम्हारे सामने में लिख दिया हूँ, समीकरण 1 यह आया है, इनको आपस में घटा लो, हाँ, आपस में इनको सब्ट्रेक कर लो, फटा फट, देखो सब्ट्रेक करने के लिए क्या करते हैं, चिन बदल देते हैं, चिन बदल देते हैं, तो यह घट जाएगे, माइनस का 10 आएगा, यह फलस माइनस कट जाएगा, यह घटेगा तो 2D आएगा, यहां से जब D कमाण आप निकालो गए, तो माइनस का 10 बटा 2, यानि Мाइनस का 5 आएगा, कितना आएगा, माइनस का 5, चोड़ा निकाल के देख लो, साइड में, ये लो, जैसे आ रहा तुम्हें दीख तो रहा है सबको न ये माइनस का 10 बटा 2 बराबर D यानि माइनस का 5 बराबर D आयेगा कितना आयेगा माइनस का 5 बराबर D यानि D का मान कया आ जा गया माइनस 5 इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न culinary计 diffé अब अगर हमें D कमान आ गया तो हमें A कमान निकाल सकते हैं, तीसरा पत, चौथा पत जब निकाल सकते हैं, कैसे जरा यहाँ पर ध्यान दो, जो D कमान आया है जैसे हम समी करण पढ़ते आएं उसी की अकार्डिंग चलें, तो आप लिखो D command समी करण एक में रखने पर इसे screen start ले लो, note कर लो, मैं मिटा रहा हूँ चती करो, लिख लो पटापट लिख लो समझते चलो मेरे साथ साथ में तो आप लिख भी सकते हो देखो मैंने क्या कैसे कैसे किया तुम्हें पता है लेकिन जो बीच में पढ़ेगा उसे ना समझ में आएगा पहले मैंने ये लिखा, फिर मैंने ये लिखा, फिर मैंने ये लिखा उसके बाद अब last में मैं ये जुगार लगा रहा हूँ साइड में जटा बनाके ना लिख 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 लिए उना डी कमान समिकरण एक में रखने पर, ये बना था ये बना था ना बेटा इसमें लाके रख दो ये प्लस और माइनस का 5 फाइनल में हो जाएगा 13 प्लस 5 बडाबर ए यानि आप कह सकते हो 18 वड़ावर है जैनि जो एक कमान आ गया 18 अगया हमी करण एक में जब हम ने D कमान रख दिया यानि हम कह सकते हैं इस कमान कितना आ गया 18 इसमें कितना आ गया 18 लिख लो कोई अगर डाउट है तो बता देना बिल्कुल भी टेंसन मत लेना एक भी पैसे का यार चलो आगे बढ़ते हैं अब देखो यह जो आपका पहला पद आगया दूसरा आगया तीसरा पद तो आप सिंपल तरीके से भी निकाल सकते हो जैसे अभी तक पढ़ते आयो भ साथ साथ में लिखते चलिए जब मैं कुश्चन कंप्लीट करता हूं तो मैं बोलता हूं कि बेटा स्क्रीन साट ले लो और कितने भी बच्चे अभी तक चैनल सब्सक्राइब ने किये वह पीवी आरे श्टेडी चैनल तुरं सब्सक्राइब कर लें देर ना करें अगर प्रोचिंगों में हजारो लाखों में वह फिरी घर बैठे पड़ें अपने सपनों को साकार करें लेकिन कलास को सेर जादा फे जादा करें चलो लुद निकालना हमें तो तीसरा पद के लिए हम क्या करते हैं कर सकते हैं दूसरे पद में सारबांतर जोड़ दें तब भी त तीसरा पर आजाेगा तो दूसरा पर थारटीन दिया है कि कमान माइनस पांच आया है सब पता है ज्यों साभी यह ना तेरा माइनस पांच यह बराबर आठ आएगा यह तीसरा पद है कितना आएगा आठ आएगा इन्हें चाहो तो ऐसे लिख लो ए 3 बराबर कितना आए आठ यह नि पांच-पांच सब घट रहें कि अधिया आए आपका पार्ट सेकेंड भी कंप्लिट हो गया इसमें देखो बच्चा पांच पार्ट दिये गए हैं और सब एक से एक दयू के लाल हैं जितने पार्ट इसरे पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग बहुत तेजी के साथ ध्यान देना बिलकुल भी टेंशन मत लेना तुम करते हैं कि अब करते हैं कि आप लोग समझ रहे होंगे कोई प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट करिए क्लास खतम होने के बाद हम सारे डाउट क् करना लाइब सेशन जब तक है तब तक सांती से पड़ो तब तक सांती से बढ़ो कि तीसरा पार्ट है पांच और यहां पर अब ध्यान दो इसमें क्या करना है हमें बाई साहब नाइन इंटू अपांटू यह दिया है अब यहां पर ज़रा ध्यान दो बिटा हमें क्या करना है दूसरा पद भी नहीं पता है तीसरा भी नहीं पता पहला पता है और चौथा पता है तो जो जो पता है वो लिखेंगे जो लापता है उससे कोई मतलब नहीं है यहां पर कि अई पॉर दिया है कि हमेंद डी दिया है नहीं दिया हमें निकालना हैρο में से समझना पैटा is जो हमें दिया I am जोमे दिया है उसी को ले करके हम चलेंगे तो अ बराबर होता है दुनिया को पता है तो तो चौथा पद हमें दिया है तो हमें A4 equal A plus N कमान 4 रखेंगे इंटू D दी कमान हमें पता ही नहीं है दी कमान क्या अला पता है चलो तो यहां पर एक चीज ध्यान दो A कमान भी तो हमें दिया है पांच दिया है ठीक है और चौथा पद भी तो दिया है ना भाईया चौथा पद भी तो दिया है यह भी मान रख दो चलो 9 into 1 upon 2 यहां से सब कुछ रखने के बाद D कमाना जाएगा देखो यह 18 बटा 2 हो जाएगा पाबू इस में से घटेगा तो 3D हो जाएगा क्यों कि चार में से एक जाएगा तो 3 आएगा और 3 का डी में गुड़ा करेंगे तो 3D हो जाएगा यह 5 इधर साइट पलस में था इधर आया गया माइनस में हो गया अब यह भिन हल करना तो तुम्हें बच्पन से आता है यह फाइनल में हो जाएगा उननीस माइनस दस बटे दो अब यह भिन अगर कहीं दी होती गधों ऐसे दिया होता तो क्या तुम इसको ना लगा पाते मुझे यह बताओ इसको हल ना कर पाओगे तुम कर लोगे ना इसको हल करके बताओ कितना आएगा जल्दी करो चलू नो बटा दो आएगा ना क्या करके बता हुझ जल्दी से फट्ट फट कितना आएगा भई है नौ बटा दो आएगा न किया नो बटा दो पराबर तीन दी अब यहां से समझो यहां से थोड़ा सा समझना वाला है समझो समझो इधर से D के साथ जो 3 है गुड़ा में है इधर आएगा भाग में हो जाएगा तो फाइनल में हम कह सकते है 9 बटा 2 ऐसे रहेगा इसके नीचे 3 क्या हो जाएगा भाग में हो जाएगा बराबर क्या है D इसको हल करना बहुत से बच्चे नहीं जान रहे होंगे कैसे होता है यह पूरा पूरा विन्द के रूप में यह बचारां के लिए इसके नीचे 1 शिपा लेते हैं अब बाहर का बाहर गुड़ा हो जाता अंदर का अंदर बटा यह हो जायागा आपका फाइनल में 9 बटा यह 2 गुड़ा 3 बराबर D यह कट जायागा यानि 3 बटा 2 बराबर D यानि D कमान कितना आया 3 बटा 2 मतलब 1,5 है न D कमान कितना आगया 3 बटा 2 इसमें किसी को कोई परकार का डाउट नहीं होना चाहिए सब कुछ मस्त चल रहा है ना बईया चलो तो D कमान आगया बटा अगर हमें पर्थम पद पता है D पता है तो हम दूसरा पद निकाल सकते हैं इसमें किसी को कोई अपती नहीं होना चाहिए चलो दूसरा पद निकाल लो जट से स्क्रीन साट ले लो पहले इतना स्क्रीन साट ले लो हो गया और जो बच्चे अभी तक चैनल सब्सक्राइब ने करें वो PBR एस्टेडी तुरं सब्सक्राइब कर लें और क्लास को लाइक ज़रूर करें मैं बार बार बोल रहा हूं वो तुम सबको दीख रहा है आखे फ़ड़ फ़ड़ के देख लो आ रहा है ना चलो देखो समझो कि कि और कलाश का टाइम इस समय यूटूब पर के सितंबर 2021 में दो पार दो बज़े चल रहा है हां सितंबर दोजार इकीस में दोपार दो बज़े से क्लाइस तेंथ कमेथ हो रही है कुछ भी अपडेट होती है तो आपको सुचित किया जाएगा नीचे नंबर चल रहा है उसके कांटेक्ट करना ठीक है चलो बेटा है कि दूसरा पद निकालो अप्लश दीए मतलब पहला पद पांच टी कमांग तीन पटा दो आया है यह तो तुम्हें जोड़ना आता ही है इसेने बड़े खच्चर तो तुम हो नहीं तो यह पांच दूना दस और यह तीन पटा दो यानि फाइनल में तुम कह सकते हो कि तेरा पटा दो यानि दूसरा पद कितना आया 13 अपांड्टूła कि तीसरा पद निकालोगे कैसे देखोँ आपका सोला बटा दो आएक sya आप कह सकते हो, यह आठ आएगा, तीसरा पद कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है, तो इस तरह से आपका यह तीसरा solution भी complete हो चुका है, final हो चुका है, आप लिख लिजिए, इसमें और भी जो parts दिये गए हैं, उमीद करते हैं, इसी तरह से तुम उसे हल कर लोगे, कर लोग सब कुछ जिन्दगी में, लेकिन एक बार फिर फिर जीतने की उमीद को जिन्दा रखना, और साथियों, उमीद बहुत बड़ी चीज होती है, चलो, अगले part की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं, और मुझे लग रहा है कि इसका अगला part तुम कर लोगे, बड़े प्यार स सबी कर लोगे ना, एक बार बोलो हाँ या नहीं, देखो इसमें 5 पार्ट दिया था, बेटा मैंने 3 करवा दिया है, और मुझे उमीद है पूरा, कि तुम इसके जो बचे हुए 2 पार्ट हैं, उन्हें इसी तरह से कर लोगे, नहीं कर पाना तो बता दो कि नहीं कर पाएंग नेफनलो के लेबल का ये सिलेवस है, पाटे करम है, अदराष्ट्री ये, समझ रहे हो, सब के लिए है ये, चलो, चौथा कुश्चन देखो, 5.2 में बेटा कुल मिला के 20 कुश्चन है, इस कलास में हम 4 कुश्चन बताएंगे, कलास एक गंटे ज़्यादा की हो जाएगी, इसलिए इसके आगे नहीं चलेगा, पाचवा, अगली कलास से चौथा देखो, क्यों था क्या कह रहा है, कह रहा कि AP, AP क्या दिया है, 38, 13, 18, 38, 18, और डाट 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 है, का कौन सा पद, कौन सा पद 78 है, ये पूछ रहा है, ये जो स्रेडी दी गई है बेटा, इसका कौन सा टम्स है, जो 78 है, जो कौन सा टम्स का मतलब ये है, कि जैसे पहला पद क्या 3 है, दूसरा 8 है, तीसरा 13 है, चौथा 18 है, यानि ये पद क्या है, बढ़ते जा रहे हैं, अगर इसमें मैं तुम से पूछ हूँ, कि बेटा, इस स्रेडी का चौथा पद क्या है, तुम को होगा 18 है, मैं पूछ रह क्या 13 है, उसी तरह ये पूछ रहा है, कौन सा पद 78 होगा, बतलब ये बढ़ी रहा है, तीरे दीरे, तीन के बाद 8 हो गया, पांच बढ़ गया, फिर पांच बढ़ गया, तेरा हो गया, फिर पांच बढ़ गया, फिर पांच बढ़ गया, पांच बढ़ गया, पांच बढ थिए यहां पर सार्वांतर भी तुम्हें दिया इनको घटा ओगे आपस में घटा कर देखो पांच आएगा हमें और हमें भी दिया है क्यों इंधिया है एन-78 रहे हैं पस हमें यन निकालना है यन और यन में अंतर याद रखना बहुत आसान है इस सिंपल इस कुईश्चन इज वेरी मज़ेदार हां इंग्लिज में ऐसे तो बोलेंगे न जब देखो एकदम मस्त मस्त सवाल है यार अगर तुम थोड़ा सा भी बुद्धी लगा लो यह 78 दिया है यह कमान तीन दिया है हां यह तो में निकालना है सच अच्छा यह लो यह लो यह तीन इधर से आया इधर माइनस में हो गया यन माइनस वन इंटू पांच देखो यह 75 हो गया पांच इधर गुड़ा में इधर आया भाग में हो गया यन माइनस वन यह कट गया बबुआ 15 हो गया यह वन इधर माइनस में इधर आया प्लस में हो गया पराबर यन हो गया कि दूइनों जूड गया, यानि जो सोलवा पद है, वो क्या होगा, 78 होगा, आंसर कितना हो गया, 16, सभी को बात समझ में आई, हजम हुई, ऐसा तो नहीं किसी को नहीं हजम हो रही, पेटा एक बार फिर से बोल रहा हूं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नही चैनल पे, विल्कुल फ्री का मैच साइंस पढ़ाया जा रहा है, इंगलिस के टीचर भी बहुत जल्दी आ रहे है, सब कुछ मिलेगा, फ्री मिलेगा, बोर्ड एक्जाम्प की तैयारी, घर बैटे करो, बस कलास को जादा फे जादा सेर करो, और लाइक करो, ठीक है, मिलते चलते चलते आपको बता दे, आप सभी PBR study का एप डाउनलोड करके पूरा कोर्स जल्दी फे जल्दी घर बैठे पढ़ सकते हैं, अगर आप चाहते हैं, तो आज ही इन्रोल करें, एप्स के अंदर फ्री और पेड दोनों तरह की कलासे हैं, एक बार आप फ्री वाला जरूर ट्राई करें, ठीक है, तो आज ही डाउनलोड करें,